नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कक्षा छः से आठ की ऑफलाइन क्लास के लिए आज जारी हो सकती है गाइडलाइन। झारखंड के सरकारी स्कूलों में कक्षा छः से आठवीं की ऑफलाइन कक्षाएं गुरुवार या शुक्रवार से शुरू हो सकती है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इसे लेकर सोमवार को गाइडलाइन जारी हो सकती है। बता दें, इसमें ऑफलाइन कक्षाओं को लेकर तमाम शर्तें वही होगी जो कक्षा नौ से बारह के लिए स्कूलों को खोलने के लिए जारी की गई थी। स्कूलों को सैनिटाइज करने के लिए दो तीन दिन दिए जाएंगे। राज्य में लगभग अठारह माह बाद कक्षा छठी तथा सातवीं तथा पाँच माह बाद कक्षा आठवीं के बच्चों की ऑफलाइन पढ़ाई शुरू होगी। झारखंड में 21 और 22 सितंबर को कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 21 व 22 सितंबर को राज्य के कई जिलों में भारी बारिश के आसार हैं। 21 सितंबर को रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां में कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं 22 सितंबर को राज्य के पश्चिमी तथा मध्य भागों में एक दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। हजारीबाग के 10 कस्तूरबा विद्यालय के 33 पदों पर जल्द होगी नियुक्ति, 27 सितंबर तक करें आवेदन। हजारीबाग जिले के कटमसांडी, बड़का गांव, केरेडारी, चुरचू, पदमा, बरकट्ठा, चौपारण, बरही, विष्णुगढ़ एवं इचाक कस्तूरबा बालिका आवासीय विद्यालय में रिक्त तैंतीस शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मी का पद शीघ्र भरेगा। बता दें, राज्य परियोजना कार्यालय रांची से निर्देश मिलने के बाद हजारीबाग शिक्षा परियोजना कार्यालय ने शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मियों की नियुक्ति को लेकर आवेदन लिए जा रहे हैं। आवेदन लेने की अंतिम तिथि 27 सितंबर 2021 शाम पाँच बजे तक निर्धारित है। बता दें, उन्नीस सितंबर तक तैंतीस पद के खिलाफ एक सौ उन्नीस आवेदन जमा भी हुए हैं। पश्चिमी सिंहभूम में डायरिया से आठ लोगों की मौत, जांच करने पहुंची स्वास्थ्य विभाग की टीम। पश्चिमी सिंहभूम जिले के दो प्रखंड में डायरिया से आठ लोगों की मौत हो गई है। बता दें, टोटो प्रखंड की पुरानपानी पंचायत के बीरसिंहा हातू गांव के बाई हातू टोला में सात सितंबर से अब तक चार बच्चों सहित छह लोगों की, जबकि खूंटपानी प्रखंड के रोरो गांव में दो दिनों में दो लोगों की मौत हो गई। बता दें, दोनों जगहों पर शुक्रवार से मेडिकल की टीम जाकर लोगों की जांच कर रही है। झारखंड के संथाली लेखक चंद्रमोहन किस्कू को मिला साहित्य अकादमी पुरस्कार। झारखंड के संथाली लेखक चंद्रमोहन किस्कू को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। बता दें, चाकुलिया के रहने वाले चंद्रमोहन किस्कू के नाम की घोषणा साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार के लिए की गई है। चंद्रमोहन किस्कू ने महाश्वेता देवी की बंगला उपन्यास सिद्धू कान्हू राखी का संताली अनुवाद सिन्धु कान्हू पी के नाग होते पुस्तक के रूप में किया है। इसके लिए उन्हें वर्ष 2020 का अनुवाद पुरस्कार देने की घोषणा की गई है।
जेपीएससी पीटी परीक्षा में जीएस पेपर के तीन प्रश्न पर उठे सवाल। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा दो सौ बावन पदों के लिए चार सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा रविवार को संपन्न हुई। इस परीक्षा के प्रथम पाली में जनरल स्टडी के इतिहास और करंट अफेयर पेपर में तीन प्रश्न पर परीक्षार्थी समेत एक्सपर्ट ने सवाल उठाए हैं। बता दें, तीन प्रश्नों के गलत विकल्प के बारे में बताया गया है कि एक सवाल गलत तरीके से पूछा गया, वहीं दूसरा सवाल का क्रम गलत था और तीसरे सवाल में विकल्प गलत दिया गया था। पहली पाली में बुकलेट बी में इन तीनों प्रश्नों के विकल्प को गलत बताकर परीक्षार्थी समेत एक्सपर्ट सवाल उठा रहे हैं। जेपीएससी एग्जाम में सड़सठ प्रतिशत उपस्थिति, अक्टूबर नवंबर में आएगा परिणाम। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा रविवार को संपन्न हो गई। राज्य के जिला मुख्यालय में बनाए गए ग्यारह सौ दो केंद्रों पर दो पालियों में हुई इस परीक्षा में पैंसठ से सड़सठ प्रतिशत उपस्थिति रही। बता दें, पहली पाली में लगभग सड़सठ प्रतिशत उपस्थिति रही, वहीं दूसरी पाली में लगभग पैंसठ प्रतिशत परीक्षार्थी ने परीक्षा दी। बाबा बैद्यनाथ मंदिर में ई पास के लिए बुकिंग बंद, दूसरे दिन 800 श्रद्धालुओं ने की पूजा। बाबा मंदिर में दूसरे दिन ई पास के माध्यम से 800 श्रद्धालुओं ने दर्शन पूजा की। वहीं रविवार को भी बुकिंग वेबसाइट बंद रही, जिससे भक्तों को काफ़ी परेशानी हुई। बता दें, वेबसाइट को दुरुस्त करने का काम जारी है। बुकिंग में एक सप्ताह तक किसी भी दिन पूजा के लिए एडवांस बुकिंग करने का प्रावधान किया गया है। बता दें कि पहले ही दिन अगले तीन दिनों के लिए स्लॉट बुक हो गया था, लेकिन जिला प्रशासन की ओर से बुकिंग के बाद अप्रूवल की प्रक्रिया को पूरा करने से पहले ही तकनीकी खराबी के कारण बुकिंग की वेबसाइट झारखंड दर्शन बंद हो गई। प्रधानमंत्री मोदी से सीधे जोड़ता है नमो ऐप। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने अधिक से अधिक लोगों से नमो ऐप डाउनलोड करने के लिए कहा है। उन्होंने कहा कि नमो ऐप के माध्यम से लोग प्रधानमंत्री से सीधे जुड़ सकते हैं। यह प्रधानमंत्री का ऑफिशियल ऐप है, जिसके जरिए वे छात्र, किसानों, गरीब महिलाओं व आम जनता से सीधे बात करते हैं। इतना ही नहीं, नमो ऐप के माध्यम से लोग प्रधानमंत्री को सुझाव भी भेज सकते हैं। झारखंड में कोरोना के दो नए केस मिले हैं, जो रांची से एक और लोहरदगा से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छप्पन है। भारत में तीस हज़ार आठ सौ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बारह हज़ार एक सौ उन्नीस है। बिजली उपभोक्ताओं के लिए वन टाइम सेटलमेंट स्कीम की अवधि बढ़ी। झारखंड बिजली वितरण निगम ने ग्रामीण क्षेत्र के उपभोक्ताओं को ध्यान में रखकर वन टाइम सेटलमेंट स्कीम की अवधि तीन माह के लिए बढ़ा दी है। पहले यह योजना पंद्रह सितंबर तक प्रभावी थी। इसके तहत बिजली के बकायेदारों को भुगतान के लिए तीन समान किस्तों में राशि जमा करने का प्रावधान है। बता दें, राज्य मंत्रिपरिषद की मंजूरी के बाद इस योजना को लागू किया गया था। इसके तहत बिजली बिल की बकाया राशि के समायोजन के लिए उपभोक्ता संघ करार किया जाता है।
झारखंड में दोबारा सत्ता में नहीं आएगी भाजपा। राजद के वरीय नेता और बिहार में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने रविवार को दल के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए आश्वस्त किया कि झारखंड में भाजपा सत्ता से बाहर चली गई है और फिर लौट कर नहीं आएगी। इसके साथ उन्होंने राजद के पुराने साथियों की घर वापसी कराने का निर्देश भी नेताओं को दिया और कहा कि यह कार्यकर्ता सम्मेलन पार्टी को मजबूत करने के लिए है। झामुमो और कांग्रेस के साथ शासन में रहते हुए यह कार्यक्रम पार्टी के मजबूती के लिए है। रांची शहर में स्थापित किए जाएंगे 113 मॉड्यूलेटर टॉयलेट। रांची में नगर निगम 113 मॉड्यूलेटर टॉयलेट स्थापित करने जा रहा है। इन मॉड्यूलेटर टॉयलेट पर दो करोड़ इक्यासी लाख सैंतीस हज़ार रुपये खर्च किए जाएंगे। बता दें, मॉड्यूलेटर टॉयलेट स्थापित करने का खाका तैयार कर लिया गया है, टेंडर भी जारी कर दिया गया है। अक्टूबर महीने में टेंडर फाइनल होने के बाद राजधानी रांची के 113 स्थानों पर मॉड्यूलेटर टॉयलेट लगा दिए जाएंगे। झारखंड के डेढ़ सौ ब्लॉक में मनरेगा का प्रदर्शन खराब। झारखंड में मनरेगा के तहत चलाई जा रही योजनाओं में डेढ़ सौ ब्लॉक ऐसे रहे हैं जहां योजनाओं के क्रियान्वयन की गति खासी सुस्ती रही है। मानव कार्य दिवस भी कम सृजित हुए हैं। बता दें, अब ग्रामीण विकास विभाग ने ऐसे ब्लॉक को चिन्हित कर यहां विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। इन प्रखंडों में विशेष अभियान चलाकर न सिर्फ परिसंपत्तियों का सृजन किया जाएगा, बल्कि इस वित्तीय वर्ष के तय लक्ष्य से अधिक हासिल करने की भी कोशिश होगी। झारखंड में नब्बे हज़ार आठ सौ तेईस हेक्टेयर वन भूमि अधिसूचित नहीं। राज्य में नब्बे हज़ार आठ सौ तेईस हेक्टेयर वन भूमि सीमांकित है, लेकिन अधिसूचित नहीं है। यह जानकारी वनों के डाटा संग्रहण और सत्यापन में सामने आई है। यह काम पूरे राज्य में अभी भी जारी है। बता दें, वन बंदोबस्ती का काम पूरा होने के बाद वन भूमि के नक्शे वन बंदोबस्ती पदाधिकारी व वन प्रमंडल पदाधिकारियों की ओर से हस्ताक्षरित कर सत्यापित किए जाने थे, लेकिन कुछ ऐसे मामले संज्ञान में आए हैं जिनमें नक्शे पर उपयुक्त पदाधिकारी का हस्ताक्षर नहीं है। दुर्गा पूजा में 18 साल से कम आयु के बच्चों के शामिल होने पर हो विचार। रांची महानगर श्री दुर्गा पूजा समिति की रविवार को कचहरी रोड में बिहार क्लब सभागार में हुई वार्षिक आम सभा में दुर्गोत्सव के आयोजन को लेकर चर्चा हुई। कमेटी के आजीवन मुख्य संयोजक डॉक्टर अजीत कुमार सहाय ने कहा कि महामारी कोरोना काल में हम सभी वायरस के संक्रमण से बचाव की अंतिम लड़ाई लड़ रहे हैं। राज्य सरकार की ओर से दुर्गोत्सव को लेकर जारी दिशा निर्देश के मुताबिक इस बार भी सादगी से पूजा का आयोजन होगा। उन्होंने सरकार से पूजा आयोजन में 18 साल से कम आयु के बच्चों को नहीं शामिल होने संबंधी निर्देश पर फिर से विचार करने का आग्रह किया है।
रांची रिम्स में कैदी फरार मामले में तीन पुलिसकर्मी निलंबित। रिम्स में मेडिसिन के आईसीयू वार्ड से अपहरण और हत्या के आरोप में उम्र कैद की सजा काट रहा इलाजरत कैदी कृष्ण मोहन झा रविवार की सुबह फरार हो गया। इस मामले में एसएसपी ने त्वरित कार्रवाई करते हुए कार्य में लापरवाही बरतने के आरोप में तीन पुलिसकर्मियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। बता दें, इनमें हवलदार महतो उरांव, सिपाही नित्यानंद गोस्वामी और अनंत कुमार मिश्रा शामिल हैं। रांची के वीडियो जर्नलिस्ट पर हमले का मुख्य आरोपी आकाश गिरफ्तार। झारखंड की राजधानी रांची के वीडियो जर्नलिस्ट बैजनाथ महतो पर जानलेवा हमले के मुख्य आरोपी आकाश बेगा को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, Jharkhand Police को बिहार के गया जिले के टेकारी से आरोपी आकाश को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। आरोपी आकाश पर पच्चीस हजार रुपये का इनाम घोषित है। तेजस्वी यादव ने महंगाई के बहाने बीजेपी पर साधा निशाना। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम व नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने महंगाई के बहाने भाजपा पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि कभी महंगाई उनके लिए डायन थी, आज महबूबा बन गई है। झारखंड में झामुमो और कांग्रेस मजबूत होंगे तो राष्ट्रीय जनता दल भी मजबूत होगा। वे आज रांची के कार्निवाल हॉल में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन में बोल रहे थे। बता दें, इस दौरान उन्होंने पुराने कार्यकर्ताओं को फिर से जोड़ने का आह्वान किया है। बाबा मंदिर श्रृंगार पूजा में श्रद्धालुओं को प्रवेश की अनुमति नहीं। बाबा मंदिर में परंपरा के अनुसार शाम सात बजे से बाबा बैद्यनाथ सहित अन्य मंदिरों में श्रृंगार पूजा का आयोजन किया जाता है। मंदिर परिसर में हर दिन दैनिक आरती की जाती है। शाम की इस पूजा में आम लोगों को प्रवेश की अनुमति नहीं दी गई है और न ही इसके लिए अभी कोई बुकिंग की व्यवस्था की गई है। वहीं 18 साल से कम उम्र के बच्चों को मंदिर में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। बता दें, पहले दिन की जारी व्यवस्था को देखने के लिए एसडीएम सह मंदिर प्रभारी दिनेश यादव सुबह नौ बजे से दस बजे तक मंदिर फुट ओवरब्रिज पर निरीक्षण करते रहे। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने गढ़वा के मेराल में मॉडल थाना भवन का किया उद्घाटन। मेराल में नवनिर्मित मॉडल थाना भवन का उद्घाटन रविवार को पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, पलामू सांसद बीडी राम, उपायुक्त राजेश कुमार पाठक तथा एसपी अंजनी कुमार झा द्वारा फीता काटने के बाद पूजा अर्चना एवं नारियल फोड़कर किया गया। बता दें, एक करोड़ तिरानवे लाख रुपए की लागत से थाना भवन का निर्माण हुआ है। उद्घाटन के बाद लोगों को संबोधित करते हुए मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित थाना भवन बन जाने से पुलिस पदाधिकारियों के साथ साथ थाना क्षेत्र के लोगों को काफ़ी सहूलियत होगी।
झारखंड में राजद के सम्मेलन में बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भाजपा पर जमकर हमला बोला। तेजस्वी ने कहा कि झारखंड में भाजपा दोबारा सत्ता में नहीं आएगी। झारखंड में भाजपा असल मुद्दों के बजाय धर्म की राजनीति कर रही है। यहां विधानसभा सत्र में सरकार के कामकाज पर बात हो सकती थी, लेकिन भाजपा के लोग हनुमान चालीसा के लिए कमरा मांग रहे थे। अब भाजपा वालों के यहां जाकर देखना चाहिए कि वह हनुमान चालीसा पढ़ते हैं या नहीं। बता दें, तेजस्वी ने कहा कि झारखंड में हेमंत सोरेन के साथ मिलकर महागठबंधन के जरिए भाजपा को रोका गया था। मेरी लाश पर झारखंड बनेगा, तेजस्वी के बयान पर दीपक प्रकाश ने कहा। आरजेडी नेता तेजस्वी यादव के बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा, इनकी ही पार्टी है जो झारखंड आंदोलन को कुचलने का काम किया था। इनके पिताजी लालू प्रसाद ने ही कहा था कि मेरी लाश पर झारखंड राज्य बनेगा। कई बार विधानसभा में इसका विरोध भी हुआ, लेकिन अब ये विधवा विलाप कर रहे हैं। दीपक प्रकाश ने कहा कि हेमंत कुमार सरकार में आरजेडी की साझेदारी है। नियोजन नीति और भोजपुरी, मैथिली और मगही भाषा को लेकर सीएम के बयान पर तेजस्वी या तो समर्थन करे या विरोध करे। प्रधानमंत्री को पोस्ट कार्ड से शुभकामना संदेश भेजा। 17 सितंबर से शुरू हुए सेवा समर्पण अभियान के तीसरे दिन रविवार को जामताड़ा शहर में भाजपा कार्यकर्ताओं ने कई प्रकार के कार्यक्रम किए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पोस्ट कार्ड के माध्यम से शुभकामना संदेश भेजा गया। बता दें, सभी भाजपाई शिव मंदिर परिसर में जुटे। कार्यक्रम प्रभारी सह जिला उपाध्यक्ष मितेश शाह ने अपने पत्र में लिखा कि आधुनिक भारत के शिल्पकार, हम सभी कार्यकर्ताओं के लिए प्रेरणा पुंज, देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई। पानी की समस्या झेल रहे झरिया के लोग उपायुक्त का पुतला फूका। छठे दिन भी झरिया में जलापूर्ति नहीं होने से नाराज झरिया वासियों ने रविवार को धनबाद उपायुक्त का पुतला दहन कर आक्रोश व्यक्त किया। लोगों ने पूर्व पार्षद अनूप साव के नेतृत्व में बाटा मोड़ गणेश चौक के समीप पुतला दहन कार्यक्रम किया। बता दें, अनूप साव का कहना है कि वैकल्पिक तौर पर मैथन के पानी की आपूर्ति धनबाद में की जाती है। ऐसे में उसे झरिया की पाइपलाइन से जोड़कर रखना चाहिए ताकि विकट परिस्थितियों में जनता को पानी मिल सके। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.